चीकोज रेस्पीज को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचें नमस्कार दोस्तो हरे कृष्णा मेरे इस चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं आपको माग महात्म का आठमा अध्याई सुनाँगी जो की इस प्रकार से है यमदूत कहने लगा कि तुमने बड़ी सुन्दर बात पूची है यदपी में पराधीन हूँ फिर भी तुमारे सनेहवश अपनी बुद्धी के अनुसार बतलाता हूँ जो प्राणी काया वाचा और मनसा से कभी दूसरों को दुख नहीं देते वे यमलोक में नहीं जाते हिंसा करने वाले वेद यग्य तप और दान से भी उत्तम गति को नहीं पाते अहिंसा सबसे बड़ा धर्म तप और दान है रिश्यों ने बताया है जो मनुश्य जल या पृत्थी पर रहने वाले जीवों को अपने भोजन के लिए मारते हैं वे कालसूतर नामक नर्क में पड़ते हैं और वहाँ पर अपना मास खाते हैं और रक्त पीप पान करते हैं तथा पीप की कीच में उनको कीडे काटते हैं हिंसक जनमांध काने कुबडे लंगडे दरीद्र और अंगहीन होते हैं इस कारण इस लोक तथा परलोक में सुख की इच्छा करने वाले को मन करम और वचन से दूसरों का द्रोह नहीं करना चाहिए जो हिंसा नहीं करते उनको किसी परकार का भै नहीं होता जिस तरह सीधी और टेड़ी दोनों परकार की बहने वाली नदियां समुद्र में मिल जाती हैं वैसे ही सब धर्म अहिंसा में प्रवेश कर जाते हैं ब्रह्मचारी ग्रहस्त वानप्रस्ति तथा यती सभी अपने अपने धर्म का पालन करने और जितेंद्रिय रहने से ब्रह्म लोक को प्राप एदवादी और नित्य ही अगनी अर्थात हवन आदी का पूजन करते हैं वे स्वर्ग को जाते हैं युद्ध भूमी में जो शूरवीर मर जाते हैं वे सूर्य लोक को प्राप्त होते हैं जो नाथ स्त्री शरण में आई हुए तथा ब्राह्मन की रक्षा के लिए प्रान द जाते हैं जो मनुश्य गोओं के लिए पानी का आश्रय करते हैं तथा कुवा तलाब और बावड़ी बनवाते हैं वे सदैव स्वर्ग में निवास करते हैं जैसे जैसे जीव इन में पानी पीते हैं वैसे ही उनका धरम बढ़ता है जलसे ही मनुश्य के प्रान है इसलिए जो प्याव लगवाते हैं, वह अक्षय स्वर्ग को प्राप्त होते हैं, बड़े बड़े यग्य भी वह फल नहीं देते, जो अधिक छाया वाले व्रिक्ष मार्ग में लगाने से देते हैं, जो मनुश्य व्रिक्ष रोपन करता है, वह सदैव दानी और यग्य करने वाला होत जो अच्छे फल और अच्छी चाया वाले मार्ग के व्रिक्षों को काटता है वे नर्क गामी होता है तुलसी का पोधा लगाने वाला सब पापों से छूट जाता है जिस घर में तुलसी वन है वे घर तीर्थ के समान है और उस घर में कभी यमदूत नहीं जाते तुलसी की इत्रों का चित आनंदित हो जाता है और भी विमान में बैठकर विश्नु लोग को जाते हैं नर्मदा नदी का दर्शन गंगा का सनान और तुलसी दल का सपर्श यह सब बराबर बराबर फल देने वाले हैं हर एक द्वादशी को ब्रमा भी तुलसी का पूजन करते हैं रत दो भी पूजन को लगाने से होता है बह तुलसी के एक पूदह के लगाने से होता है पुष्कर आदितीर्थ गंगा का दी नदी वासुदेव आदि देवता सब ही तुलसी में वास करते हैं जो एक बार दो या तीन बार रेवा नदी से उत्पन शिव मूर्ति की पूजा करता है अथ्वा स्फटिक रतन के पत्थर के आप से आप निकले हुए तीर्थ में परवत या वन में रख्य हुई शिव की मूर्ति की पूजा करता है और सदैव ओम नमे शिव मंत्र का जाप करता है यम लोग की कथा भी नहीं सुनता प्रसंग शत्रुता अभिमान से शीव पूजा के समान पापों को नश्ट करने वाला तथा किरती देने वाला तीन लोग में और कोई काम नहीं है जो शिवाले स्थापित करते हैं वे शीव लोक में जाते हैं ब्रह्मा माता पीता देवता और अतितियों का सदैव पूजन करते हैं वे ब्रह्म लोग को प्राप्त होते हैं तो ये था आठमा ध्याय आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं धन्यवाद हरे कृष्णा